मेरे बार बार मना करने के बावजूद आप एक ही गलती को अपने तालाब में बार बार दोहराते रहते हैं। वीडियो को अच्छी तरह देखें, जो वीडियो में बताया जाता है उसको अप्लाई करें हंड्रेड परसेंट। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने YouTube channel fish farming and seeds पर। जैसा कि सारे लोगों को पता है, जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है, लगभग 300 लोगों से 250 लोगों से प्रत्येक दिन बात करने का मौका मिलता है। और जब हमको पता चलता है, जब आप हमसे सीड के लिए डिमांड करते हैं दिए हुए नंबर पे कॉल करके, तो आप बिग हेड का भी सीड हमसे मांगते हैं, सिल्वर कार्प का सीड मांगते हैं, प्लस कतला मछली का सीड मांगते हैं, और आज भी आप हमसे कॉमन कार्प का सीड मंगवाते हैं। तो यह गलती है जो बहुत बड़ी गलती आपके द्वारा की जाती है। आपको पता नहीं है आज तक कि जिस तालाब में आप कतला मछली का पालन करें उसमें बिग हेड मछली का पालन न करें। बिग हेड का पालन करना है तो आप करें, उसमें कतला मछली का पालन नहीं करें, सिल्वर का पालन नहीं करें। हम बार बार अनेकों वीडियो बनाए हैं जिसमें हम बताए हैं कि बिग हेड मछली आपके तालाब के लिए जो भी नेचुरल फीड आप तैयार करते हैं, चाहे वह आप हमसे प्लेंकटॉल मंगवाते हैं दिए हुए नंबर पे कॉल करके, आपको भी अगर मंगवाना होगा तो इसी नंबर पे आप कॉल करेंगे, हम प्लेंकटन भेज देंगे आपके लिए। प्लेंकटॉल क्या है? नेचुरल फीड तैयार होता है मछलियों के लिए, काफ़ी बेहतर फीड तैयार होता है। आपको सरसों की खली, राइस ब्रान, ये गाय का गोबर से जो आप प्लेंकटन तैयार करते हैं उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो अगर मंगाना होगा तो दिए हुए नंबर पे कॉल करेंगे। प्लस हम बताना चाहेंगे कि जब आप कतला मछली का पालन अपने तालाब में करते हैं, साथ साथ बिग हेड का भी पालन करते हैं, तो जो भी नेचुरल फीड होता है, फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंकटन, जो कतला मछली का भी भोजन है और बिग हेड का, बिग हेड मछली का आपको पता है ग्रोथ काफ़ी बेहतर होता है। बेहतर ग्रोथ के लिए आप पालन कर सकते हैं, हम मना नहीं कर रहे हैं, पालन कीजिए, कम समय में ग्रोथ अच्छा होता है। और बिग हेड का बीज भी अगर चाहिए, कतला का बीज चाहिए, तो दिनों दिए हुए नंबर पे आप कॉल करेंगे, हम बीज भेजेंगे आपके लिए, उसमें कहीं दिक्कत नहीं है। लेकिन यह आप करें कि जिसमें, जिस तालाब में आप बिग हेड का पालन करें, कतला का पालन नहीं करें, नहीं तो उसका ग्रोथ बाधित हो जाएगा। आप लोग गलती कहाँ कर जाते हैं कि बिग हेड भी डाल देते हैं, सिल्वर कार्प भी डाल देते हैं एक ही तालाब में, और कतला मछली को भी डाल देते हैं। तीनों मछलियाँ, बहुत सारे किसान हैं जिनको पता है, फार्मर हैं जिनको पता है कि तीनों एक ही लेयर की मछली है। आपको पता होना चाहिए कि ये तीनों मछलियाँ आपकी ऊपरी लेयर में रहती है, बीच के लेयर में ग्रास कार्प और अपना जयंती रोहू रहती है। और हाँ, एक चीज़ और कहेंगे कि जयंती रोहू का भी सीड चाहिए, हम अप्रैल महीने से आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो आप दिए हुए नंबर पे कॉल करेंगे, हम सीड प्रोवाइड करा देंगे आपको नज़दीकी रेलवे जंक्शन तक। दोस्तों तो हम बताना चाहेंगे कि जिस तालाब में आप ग्रास कार्प का पालन करते हैं, सीड स्टॉक करते हैं, उसमें जयंती रोहू कम ही मात्रा में स्टॉक करें और सिल्वर कार्प के साथ आप कतला का पालन नहीं करें, बिग हेड का भी पालन नहीं करें।
तीनों में से हम कहना ये चाह रहे हैं, तीनों में से सिर्फ एक ही मछली का पालन करें। बिगहेड का ग्रोथ काफ़ी बेहतर होता है, लेकिन मार्केट में रेट कम मिलता है। हो सकता है आपके मार्केट में अच्छा खासा रेट मिले, लेकिन मेरे मार्केट में तो कतला, जिसको भाकुर के नाम से आप जानते हैं, इनका रेट काफ़ी बेहतर मिलता है। ये तो ऊपरी लेयर के बारे में जानकारी मेरे द्वारा दिया गया। अब हम बीच के लेयर के बारे में भी कुछ जानकारी दे ही दिए, जयंती रोहू और ग्रास कार्प के बारे में। नीचे के लेयर में आप एक गलती करते हैं, बहुत भारी गलती कर देते हैं आप लोग। हम उस गलती के बारे में बताना चाहेंगे आपको कि आज भी आप कॉमन कार्प अपने तालाब में डाले हुए हैं। कॉमन कार्प डालना बंद कर दें दोस्तों, और कॉमन कार्प के बदले उसका जो हाइब्रिड क्वालिटी आता है, जिसे अमूर कार्प के नाम से हम जानते हैं, उसका पालन अपने तालाब में करें। निचली तली के लिए अब वह समय नहीं रह गया है जब आप कॉमन कार्प का पालन करें। रेट भी कम मिलता है, ग्रोथ ज़्यादा नहीं आता है और आपके तालाब में बहुत सारा बच्चा दे देती है कॉमन कार्प। तालाब में अंडा देने वाली मछलियों में नंबर एक पर आता है कॉमन कार्प। जिस तरह से तिलापिया मछली आपके तालाब में बच्चे दे देती है असंख्य संख्या में, करोड़ों की संख्या में, उसी तरह से ये कॉमन कार्प मछली है ना, पेट वाली, ये भी काफ़ी मात्रा में अंडा देती है और उससे आपका तालाब का एस्टीमेट ख़राब होता है। यह कमी अमूर कार्प के साथ नहीं है। तो अगले बार से जब भी आप बच्चा हमसे मंगवाए, कॉमन कार्प का नहीं मंगवाए, सिर्फ और सिर्फ निचली लेयर के लिए मृगल के साथ आप अमूर कार्प का डालें, या हम तो कहेंगे कि मृगल नहीं डालें तो ज़्यादा बेहतर है। ग्रोथ काफ़ी विलंब से होता है, काफ़ी देर से होता है, या अपना अमूर कार्प है ना, इसका ग्रोथ काफ़ी बेहतर होता है। किसी भी मछलियों के बीज को मंगवाने के लिए आप दिए हुए नंबर पर कॉल करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। बहुत धन्यवाद।